दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाखर कोल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको सेब सोब से जोड़ी हर तरह की वीडियो के उप्लिक सबसे पहले मिल सके हमारी झाल और बेल आपको देल आपको से ए Спत के याल अगर वीडियो के उप prosecutionम पने खरेसे जोड़ी हर दाविकों आपको जॉपनी के साथ विशले 20 सालों से मैं इस कंपनी के साथ में काम कर रहा हूँ और लगातार कंपनी का जो सपोर्ट रहा कंपनी का जो विजन रहा हमारे सारे लीडर्स ने दमदारी के साथ में इस बिजनेस को पूरे इंडिया में बहुत शांदर तरीके से किया और रजजी से हमने रिक्वेस्ट करी कि हमारी टी लेकिन इस बार कुछ अलग तरीके से उन्होंने सारे प्रोग्राम को डिजाइन किया और एक नाम दिया, Skill Up Conclave और कंपनी ने जिस तरीके से पिछले डेड़ साल में टोडर्स के उपर काम किया है, टोडर्स डिस्पेश के उपर काम किया है और डिजिटलाइजेशन के उपर काम किया है, कंपनी ने बहुत अफिस्किल किया हुआ है कहीं ना कहीं हमें थोड़ा सा काम करने के तरीकों में भी बदलाव लेके आना है ऐसा मेसेज हमें मिला, काम कैसे करना है, उसकी स्किल्स मिले और एक नया विजन लेकर के हमारे सारे के सारे लीडर्स यहां से जा रहे हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि हम पूरे इंडिया में बहुत शांदर तरीके से अपनी प्रेजन्स पनाएंगे इन प्रोडक्स को प्रमोट करेंगे हमको यहां पर आने के बाद पता चला कि हमको एक एक गुड स्टुडेंट बने रहना है लगातार सीखते जाना है इस बात को मैंने समझा डॉक्टर वेदी मेडम के माधियम से टीम को लीड करने में कैसे समश्या हैं और उनको कैसे सुल्जाना है यह मैंने स्किलब प्रोग्राम में सीखा आज का ये skill up program attend करने के बाद मैं बहुत ही ज़्यादा energy और बहुत ही ज़्यादा जोस महसूस कर रहा हूँ मैं पिछले 18 साल से वीनिस में आउँ लेकिन ये skill up program में मैं ये बोलना चाहूंगा 18 साल की सीख एक तरफ और ये दो दिनों की सीख एक तरफ है मैंने एक अंग्रे जी की लाइन सुनी थी if you don't want to kill your team then you should skill up your team तो ये जो बात है वो आज याँ पर आके महसूस होई एक सच्छा लीडर हो है जो लगातार अपने आप में skill up करे ऐसा ट्रेनिंग बार बार होना चाहिए ताकि मेरा डाउनलाइन का लीडर भी मेरा जैसा अपना skills को अपडेट कर सके जिंदगी में आगे जाना है तो सीखते रहना पड़ेगा हर फिल्ड में अपने अपनी skill है वो अपडेट करते रहना पड़ेगा एक team building के लिए जो relationship की ज़रोत होती है उसके वारे में मैं बहुत अच्छी तरीके से यहां सीखा हूँ और मैं टीम को बहुत साथ लेकर के चलने के लिए तयार हूँ और बहुत बड़ा काम करके दिखा हूँ हूँ इसके लब प्रोग्राम से यह जानने का मोका मिला कि हमें किस तरीके से team building करनी है और किस तरीके से best to best leadership करनी है यहां से मैं बहुत बड़ा विजन और mission लेके जा रहा हूँ कि किस तरीके से हम team को बढ़ लेविल पर काम करवाएंगे ट्रेनिंग तो ओर भी धेड़ सारी हुई है पर यह अधबुट ट्रेनिंग हुई है हमें everyday skill up करना चाहिए और अगर हम everyday skill up करेंगे तो हम बहुत आगे जाएंगे यह training में हमारा team को कैसा growing करना ethics के साथ यह अच्छा लगा अधिक्स निया है तो leaders कैसा destroy हो जाएगा यह हमारा director साब एक दम अच्छा तरीका सार समझा दिया long term business करने के लिए so कैसा education team को देना चाहिए और कैसा education एक leader लेना चाहिए यह सब बात चीखने का मोका मिला हमारी company के product बहुत ही बहतरीन है और इस product की जानकारी पुरी team को दे करके बहुत बहुत बहतरीन काम किया जा सकता है बहुत तेजी से growth ली जा सकती है आज मैं अपने यहां से vision लेके जा रहा हूँ कम से कम अपने जो business है उसका 20 गुना growth करके मैं दिखा दूँगा जितना हम जादा अपने भीतर अपने skills को develop करेंगे उतना ही हम जादा growth कर सकते हैं और ऐसा हम जरूर करके दिखाएंगे कभी भी जो basic काम जो हमारा होता है बहुत चोड़ना नहीं हम लोगों को कि किसी भी कोने में हर product को sale किया जा सकता है अपने टीम को सुनना अपने टीम के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है साथी साथ जिस product को हम लोग sale कर रहे है उससे पहले उनकी जानकाई लेना बहुत ज़रूरी है आज इस की लब बुर्गाम से इतना बड़ा वीजन मिला है इस बीजन को लेकर पूरे हिंदुस्तान में क्रांति ला सकता हूं अपने अंदर सेल्फ इंप्रूमेंट के माध्यम से हम अपना बड़ा टीम कर सकते हैं आज हमें सेट्शॉप कंपनी का जो वीजन मिला है उस वीजन से हमें अपना और अपने बच्चों का भविष सू निशित और सू द्रण दिखाए दिया शिया हो गिस्पुरी दरेक्थ से दरेक्थ से है ये दरेक्थ से